तो बड़ा आज हम लोग melting points and boiling points के बारे में जो है वो डिस्कशन करेंगे d block elements में। Melting points और boiling points कैसे वेरी करते हैं, इन सीरीज कैसे वेरी करते हैं और इन बिटवीन डिफरेंट सीरीज जो है वो क्या कंपैरिजन है, कौन-कौन सी एक्सेप्शंस हैं, सब कुछ जो है वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। पेन कॉपी निकाल लीजिए, सारा लेक्चर जो है वो बेटा जी हम लोग नोट करेंगे। तो बेटा जी तीन सीरीज जो हैं वो आपको यहाँ पे नजर आ रही हैं। सबसे पहले वाले की अगर मैं बात करूं तो ये 3D series है जिसके अंदर 3D का फिलिंग जो है वो हो रहा है। फिर हम लोगों के पास 4D series है और लास्ट में जो है वो हम लोगों के पास 5D series जो है वो प्रेजेंट है। सबसे पहले कुछ चीजें आपको जो है वो ध्यान देनी है, वो क्या कि जो 3D series है उसके अंदर क्रोमियम का जो हम लोगों के पास Melting Point है वो हाईएस्ट है, उसके बाद मॉलिब्डेनम का Melting Point हाईएस्ट है, उसके बाद 5D series के अंदर Tungsten का जो Melting Point है वो हम लोगों के पास हाईएस्ट है। तो किस तरीके से आपको इसको जो है वो याद करना है, तो देखो हम लोगों के पास कौन-कौन से elements हैं। एक हम लोगों के पास क्रोमियम है जो कि 3D series में लाई कर रहा है, फिर हम लोगों के पास मॉलिब्डेनम है और फिर हम लोगों के पास Tungsten है। तो Tungsten ऐसा एलिमेंट है जिसका Melting Point और boiling point जो है वो हम लोगों के पास हाईएस्ट है। अगर मैं सारी सीरीज के साथ जो है वो इसको कंपेयर करूं, मतलब सारे के सारे d block elements को जो है वो अगर मैं कंपेयर करूं, तो देखो लर्न कैसे करना है इसको। इट इज कुड़ी, कुड़ी is like a girl in Punjabi, मुहासों वाली, पिंपल्स वाली, वाली is W. तो कुड़ी मुहासों वाली is the way to learn the highest melting points of the different series of the d block elements. तो Tungsten का जो है वो हम लोगों के पास हाईएस्ट Melting Point है, क्रोमियम का 3D series में, मॉलिब्डेनम का 4D series में और फिर Tungsten का जो है वो हम लोगों के पास 5D series में। अब इसमें एक चीज जो है वो जानने वाली है, वो क्या कि यार मिडल ऑफ द सीरीज तक तो Melting Points और boiling points जो है वो हम लोगों के पास राइज कर रहे हैं, फिर एक सडन फॉल जो है वो हम लोगों के पास देखने को मिल रहा है। ये सारा का सारा जो है वो उसकी electronic configuration के ऊपर जो है वो लाई करता है, क्योंकि मिडल ऑफ द सीरीज तक हम लोगों के पास जो metallic bonding है, जो metallic bonding है, metallic bonding जो है वो नंबर ऑफ unpaired electrons पे जो है वो हम लोगों के पास डिपेंड करती है। जितने ज्यादा नंबर ऑफ unpaired electrons होंगे उतनी ज्यादा metallic bonding जो है वो हम लोगों के पास होगी। तो जैसे ही मैं मिडल ऑफ द सीरीज तक जो है वो पहुंच रहा हूं, मतलब 3d5 तक जो है वो मैं पहुंच रहा हूं, तो इसमें नंबर ऑफ unpaired electrons जो है वो मैक्सिमम हो जाते हैं इन पर्टिकुलर केसेस में। फिर जैसे ही मैं डिक्रीज करता हूं तो नंबर ऑफ unpaired electrons कम होने लग जाते हैं, जिससे metallic bonding जो है कंपैरेटिवली थोड़ी वीकर स्टेज के अंदर जो है वो चली जाती है। तो नंबर ऑफ unpaired electrons पे metallic bonding depend कर रही है और metallic bonding के ऊपर जो है वो हमारा Melting point और boiling point जो है वो डिपेंड कर रहा है। तो मिडल ऑफ द series तक melting points and boiling points जो है वो बढ़ते हैं, फिर सडन फॉल जो है वो melting and boiling points का देखने को मिलता है। दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो हम लोगों के पास ये है कि मैंगनीज की अगर मैं बात करूं या टेक्टीनियम की अगर मैं बात करूं तो इनके अंदर एक सडन डिप जो है वो देखने को मिल रहा है। मतलब जो, अ, Melting point है वो कंपैरेटिवली जो है आरयू से कम है। ऐसी मैंगनीज का Melting point जो है वो आयरन से कम है। इसका जो है वो क्या रीजन है, तो आप अपने दिमाग में एक चीज बिठा लो, जो टी आई है हम लोगों के पास, कौन-कौन सा एलिमेंट जो है टेक्टीनियम हो गया और ये एलिमेंट हो गया हम लोगों के पास मैंगनीज। इनका जो Melting point है इनके अंदर एक सडन डिप जो है वो देखने को मिल रहा है। कारण क्या है, ये हमारे पास 3d5 series है, ये हम लोगों के पास 4d5 series है और ये हम लोगों के पास जो है वो 5d5 series जो है वो रहती है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है इस पर्टिकुलर के अंदर 4d5 और 3d5 में, ऐसा बोला जाता है इसका रीजन जो है कि 3d5 और 4d5 electronic configuration जो है ना वो एक Half filled electronic configuration होने की वजह से काफी ज्यादा स्टेबल है। अब देखो metallic bonds जो है ना वो यूजुअली अगर आप metallic bonding का बेसिक आप नींव देखो ना कि किस तरह से metallic bondings जो है वो डिजाइंड है, वो उसके नंबर ऑफ unpaired electrons पे डिजाइंड है, that is fine. मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो कितना घूम पा रहे हैं, क्योंकि metallic bonding is a pool of electrons in which nucleus of the atoms are embedded. तो पूल ऑफ electrons की तरह है, मतलब एक एलिमेंट के electrons, एक एटम के electrons दूसरे एटम में जो है वो जा रहे हैं, तो एकदम समुद्र बना हुआ है पूरे के पूरे electrons का। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि 3d5 और 4d5 electronic configurations बहुत ज्यादा स्टेबल हैं, जिसकी वजह से वो ज्यादा electrons जो है वो नहीं इधर उधर जो है वो मूव डाउन कर पाते, जिसकी वजह से इनके Melting points और boiling points ऐसा बोला जाता है कि कम हो जाते हैं। तो मैंगनीज और जो टेक्टीनियम है इनके Melting points comparatively लो रहते हैं। एक डिप जो है वो हम लोगों के पास देखने को मिलता है इस पर्टिकुलर सीरीज के अंदर। I hope यहां तक जो है वो बेटा जी क्लियर है। तो मैं नेक्स्ट स्लाइड पे जो है वो मूव कर रहा हूं। तो यहां पे देख लो strong metallic bonding जो है उसकी वजह से melting points and boiling points जो है वो हाई रहते हैं। Maxima जो है वो मिडल ऑफ द series में है, क्योंकि ज्यादा नंबर ऑफ unpaired electrons जो है वो प्रेजेंट होते हैं, जिससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग, अ, जो है वो इंटरेक्शंस जो है वो रहती हैं। जितने ज्यादा नंबर ऑफ unpaired electrons होंगे उतनी स्ट्रॉन्ग हमारे पास metallic bondings जो है वो हमारे पास होंगी। अब इसके अंदर एक और टर्म हम लोगों ने इस्तेमाल कर रखी है, that is high enthalpy of atomisation. अब देखो enthalpy of atomisation क्या होती है, मैंने आपको ये बताया था कि ये सारे के सारे क्रिस्टल्स जो हैं वो एक लेटिस की फॉर्म में एटम्स जो हैं या जो हमारे पास मेटल्स हैं वो अवेलेबल हैं। एक सिंपल सा cubic closed pack, body centred, कोई सा भी स्ट्रक्चर जो है वो हो सकता है एक लेटिस की फॉर्म में। इसका ब्रेक होके एक गैसियस एटम में चेंज होना, उस पर्टिकुलर प्रोसेस में जो एनर्जी अपने को देनी पड़ रही है उसको एंथैल्पी ऑफ atomization जो है वो बोला जा रहा है। अब एक सोचने वाली बात है यार कि हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो एटम है उसको पहले तो लैटिस से तोड़ा, वो सॉलिड फॉर्म में था, फिर उसको हम लोगों ने जो है वो लिक्विड से गैसियस फॉर्म के अंदर जो है वो चेंज किया। It is just like a melting कि पहले क्रिस्टल की फॉर्म में था, उसके बाद वो अलग-अलग हो रहा है, मतलब वो मेल्ट कर रहा है, मतलब एटम्स जो है उसके दूर जा रहे हैं। तो जो ट्रेंड हम लोगों के पास एंथैल्पी ऑफ atomization का ट्रेंड है, वही सेम ट्रेंड हम लोगों के पास जो है वो Melting Point और boiling points के। अगर आप NCERTs के अंदर इसका ग्राफ देखो तो ये भी एग्जैक्टली सेम तरीके से ही वेरी करती है enthalpy of atomization, जिस तरीके से हम लोगों के पास जो है वो Melting Points और boiling points वेरी कर रहे हैं, क्योंकि सेम ही फंडा है, इसके अंदर भी जो है चीजें उसी तरीके से वेरी कर रही हैं। Metallic bonds और unpaired electrons पे ही जो है वो सब कुछ डिपेंड कर रहा है, तो इस तरीके से जो है ये हो जाता है। अब नेक्स्ट जो है वो हम लोग बात करते हैं कि जो 4D series और 5D series है उसकी जो enthalpies of atomization है वो ज्यादा है as compare to the 3D series. देखो एंथैल्पी ऑफ atomization का क्या कॉन्सेप्ट है, जैसे जैसे मैं 3D series से 4D series पे मूव कर रहा हूं और 4D से 5D पे मूव कर रहा हूं तो एटम का साइज जो है वो इंक्रीज कर रहा है। इसका मतलब electrons अब थोड़े से कम बाउंडेड हैं, वो अब फ्रीली मूव कर सकते हैं, जिससे वो एक ज्यादा मेटालिक करेक्टर को शो करते हैं, जिसकी वजह से हम लोगों के पास मेटालिक करेक्टर बात कर लो या एंथैल्पी ऑफ atomization की बात कर लो, 4D और 5D series की जो है वो कंपैरेटिवली ज्यादा है 3D series की सीरीज से, और 5D series की enthalpy of atomization और Melting Point जो है वो ज्यादा है हम लोगों के पास 4D series से। तो this is the important factor in accounting the occurrence of much more frequent metal-metal bonding in, uh, जो है वो heavy transition metals के अंदर ज्यादा strong metallic bonding जो है वो रहती है, क्योंकि electrons थोड़े से लूज होते हैं और इजीली जो है वो मूव कर पाते हैं, और metallic bonding basically electrons के मूवमेंट की वजह से हो रही है, जो एक एटम से दूसरे एटम पे electrons जो है वो मूव कर रहे हैं। Tungsten इकलौता ऐसा एलिमेंट है पूरे के पूरे d block elements के अंदर जिसका Melting Point जो है वो सबसे ज्यादा हाईएस्ट है। ये पर्टिकुलर Melting Point जो है वो Tungsten का हम लोगों के पास होता है। आगे अगर बेटा जी मैं बात करूं तो मैंगनीज और टेक्टीनियम के अंदर जो है एक डिप देखने को मिलता है। कारण क्या है? क्योंकि इनकी Half filled electronic configuration है, d5 electronic configurations जो है वो इनकी होती हैं, electrons जो है वो टाइटली बाउंडेड होते हैं, इनकी localisation कम होती है, जिसकी वजह से मेटालिक करेक्टर जो है वो एक कम शो करते हैं। I hope बेटा जी यहां तक जो है वो आपको क्लियर है।